कोरोना मामारी के लॉकडाउन में 19 दिन पूरे हो चुके हैं और 19 दिन के साथ साथ लोगों को घर में किसी परकार की परिशानी ना आए इसके लिए अजमेर में कई भी विभाग ऐसे हैं जो इस वक्त आपके लिए दिन रात काम कर रहे हैं डेली वर्ल पॉब्लिक स्कूल, इंडियास नमबर वन इमर्जिंग स्कूल, जहां है काडमेक्स, स्पोर्ट एंड परफॉर्मिंग आठ का बहतरीन कॉंबिनेशन, अद्मिशिंस ओपन फ्रम प्री नर्सरी तु नाइज स्कूल, प्रिम कोई और दूसरी आपको दूबिदा ना आए इसके लिए इस वक्त काम कर रहे हैं, जो इस वक्त इंडिव में दिखने में आता है, वह ठप हो जाती है, लेकिन क्योरना वाइरस के साथ-साथ, आपके घर के बज्ली, पंखे, एसी फरिज और रसोई में जितने भी एक्विपेंट जो लेटिक के हैं वो चलते रहें बराबर उसके लिए टाटा पावर के करमचारी इस वक्त यहां पर काम कर रहे हैं आपको किसी परकार से दूसरी आसुविदा घर में बैठे बैठे ना हो इसके लिए यह लोग यहां पर दिन रात काम क हैं और टाटा पावर ने क्या वेवस्था इस वक्त बिजली को लेकर की है हम जान लेते हैं टाटा पावर के अजमेर के जो अधिकारी है अलोग शिरिवास्तव वह इस वक्त हमारे साथ बादचीत के लिए मौजूद है सबसे पहले तो मैं जानना चागगा कि अभी बिजल लेना मुश्किल होता है हमारे लिए तो इसी वज़े से हम लोग मार्च और अप्रेल का महिने में इस तरह पीड़ों की शड़े कारिकम करते हैं यहर साल का रूटीन प्रसेस है जो एवरी एर होता है इसके अलावा भी अब हम स्को सावन का महिनी को छोड़ दें बरसात का म समझ है उसके बाद भी शड़े कारिकम सलता है ताकि लैन में आकर कि ट्रिपिंग नहों में इसके पीज़े कारण यही होता है गर्मी का मौसम शुरू हो गया है लोट बढ़ने वाला है लोट को लेकर क्या तयारिया है किसी परकार से लोगो को क्या बिजली कटोती का सामना पड़ेगा कूकि लगाता जन्रेशन जो ओर रहा है जन्रेशन सप्लाई है अगर करम नागो बंद हो जाता है उसक्त को इससा अभी हाल फिलाल मुझे ऐसी कोई नजर नहीं आ रही है किस तरह का कोई यहां पे उदर से वेज़ान आएगा अजमेर शहर के अगर मैं बात कुरूँ इस्पेशली तो यहां हम लोग अभी जो सप्लाइज दे रहे हैं वो 24 गंटे सप्लाइज जा रही पुरी वीक के और कंट गंटे की शिव्ट जोती उसको बढ़ा दिया शिव्ट को और अल्टरनेट डेस में हम लोग उन लोग से काम करा रहे हैं जैसे आज जो टीम काम करिए वो कल नहीं आएगी हैं कल को यह आटीम काम करेगी इससे ताकि उन लोग को आना भी कम पढ़े मिनिमम गड़ से बहां इस तरह के देखते हों लोग सुखते हैं कि क्या ऐसी बात भी सामने आए कि कुछ करम्चार नहीं मना किया इस दौरान को रोना मामारी के काम करने नहीं आएंगे या तमाम लोग तयार हैं क्योंकि हमारा जो विद्धर विवाग है यह स्प्लाइदेने होती है अगर आज की उनको भी दिक्कत आजएगी प्लिस रबार्टमेंट उसमें भी दिक्कत हैगी हर जगर दिक्कत आएगी तो इसलिए हम लोगों की जिमेदारियां जो है हम पर्दे के पीछे रहकर काम कर रहे हैं और हमारी जिमेदाने ज्यादा बढ़ जाती है कि शेहर को 24 गंटे से भले पाहें एक बात और कि मुक्रिमंतिर अशुक घहलोत ने फैसला जारी किया कि बिजली के बिलों में राहत की बात की तीन महीने का उन्होंने थोड़ा सा सब्सक्राइब करने की बात की उस बिल को लेकर कई लोगों में संशिय है उस बिल को जो आदेश है उस अपने मार्च के लिए आप्स्टन है कि वह चाहे उबुकता दे चाहे नहीं दे कोई कंबल्शन नहीं उसको देना पड़ेगा लेकिन उन तीनों का बुकतान उसको एकसाथ करना पड़ेगा जब जून में जब उसकी बिलिंग होगी इसके अलावा अभी कोई बुकता करते हैं अगर इस तरह करते हैं तो पाच परचन उनको छूट भी मिल रही है तो बुकतान वैसे इस दौर में आपको करना चाहिए बिले नहीं करना चाहिए क्योंकि ऐसे तमाम जो कोरोना के योद्दा हैं सई माइनों में क्योंकि ये वो लोग हैं जो तमाम अस्पतालों को पुलिस विभाग को और आपके घरों के अंदर बिजली 24 घंटा आए उसकी विवस्था करते हैं अगर कहीं पर किसी परकार की दिक्कत होती है तो उस दिक्कत को तुरंद प्रभाव से दूर भी करते हैं तो जरूरी है कि जितने भी कोरोना का योद्दा है उनकी कहानी आपको दिखाए उनका सम्मान आपको करना है और ये वो लोग हैं इनकी सलामती क के लिए आप दुआ कीजिए क्योंकि अगर ये सलामत रहेंगे तो आपको किसी प्रकार की कोई दिकत नहीं होगी के मेरा परसंट राजवीर के साथ सुशील पाल एंपटीव इंडिया अजमेर कि अगर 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 अगर